हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम आप लोग के लाए हैं mock test 203 और ये इंग्लिश से संबंधित होंगे। तो आज हम इंग्लिश के प्रत्येक टॉपिक से एक एक प्रश्न को लेके आए हैं और सभी प्रश्नों को बिल्कुल आसान भाषा में बताएंगे जिससे आपको समझने में आसानी हो। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, select the most appropriate antonym of the given word. आपको यहाँ पे जो वर्ड दिया गया है, ये जो वर्ड दिया गया है, इसी का आपको क्या बताना है? एंटोनिम बताना है, उल्टा बताना है, अपोजिट बताना है। किसका वर्ड दिया गया? फिल्थी। तो पहले हम फिल्थी का मीनिंग जान लेते हैं, होता क्या है, इसका अर्थ क्या होता है, उसके बाद समझेंगे इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो देखिए फिल्थी, फिल्थी को और क्या बोल सकते हैं? इसको मडी बोल सकते हैं। मडी, इसका सिनोनिम हम दो तीन लिख देते हैं। मडी बोल सकते हैं, मेसी बोल सकते हैं, मेसी, मडी, उसके बाद डर्टी, डर्टी, ये सभी फिल्थी का क्या हो जाएगा? सिनोनिम हो जाएगा। और सभी का मतलब होता है गंदा। क्या होता है? गंदा। याद रखिएगा, फिल्थी का अर्थ क्या होता है? गंदा। तो गंदा का आपको उल्टा बताना है। ऑप्शन में दिया है डिलीशियस। डिलीशियस का मतलब जानबे करते हैं स्वादिष्ट। क्या होता है? स्वादिष्ट है, डिलीशियस है, बड़ा टेस्टी है, यानी कि स्वादिष्ट है। तो डिलीशियस का मीनिंग होता है स्वादिष्ट। ब्लैक जानबे करते काला। और क्लीन का अर्थ साफ होता है, साफ सुथरा क्लीन। और डर्टी का अर्थ गंदा जानबे करते हैं। तो आप बताइए आंसर क्या होगा। एक तरफ आप बोल रहे हैं गंदा बोल रहे हैं, डर्टी बोल रहे हैं, तो दूसरा तरफ आप साफ बोलिएगा ना, गंदा उल्टा साफ होता है। तो यहाँ पे डिलीशियस नहीं होगा, ब्लैक नहीं होगा, डर्टी नहीं होगा, इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, क्लीन हो जाएगा, यानी कि फिल्थी का अपोजिट क्लीन हो जाएगा। फिल्थी मतलब गंदा, क्लीन मतलब साफ, साफ का उल्टा गंदा। आई होप आप ये प्रश्न को समझ गए होंगे और फिल्थी का दो तीन हम सिनोनिम लिखा दिए, उसे भी आप याद कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है select the correct passive form of the given sentence. हम लोग वॉइस पढ़े हैं एक्टिव पैसिव, तो यहाँ पे ये जो सेंटेंस दिया है इसका आपको पैसिव फॉर्म में चेंज करना है। एक्टिव में दिया है, पैसिव में बदलना है। ठीक है, कभी कभी क्या कर देगा, पैसिव में दे देगा, उसको एक्टिव में बदलना है। ठीक है, आप देख लीजिएगा। तो देखिए सब्जेक्ट माय मदर, यहाँ सब्जेक्ट है, फिर वर्ब का कौन सा फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म है। सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकेंड फॉर्म, दिमाग लगाइएगा कौन सा टेंस, कौन सा टेंस में सब्जेक्ट के बाद सेकंड फॉर्म आता है वर्ब का, तो पास्ट इंडेफिनिट, सिंपल पास्ट में सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म आता है। तो वहीं पर सब्जेक्ट माय मदर है, वर्ब यहाँ हेल्पिंग वर्ब क्या है, गिव है, इन गिव का सेकंड फॉर्म है। यानी कि हम यहाँ से पता कर लिए कि जो सेंटेंस दिया है ये पास्ट इंडेफिनिट में है। तो पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव का स्ट्रक्चर क्या होता है उसके बाद ही बनेगा ना। तो देखिए my mother gave me an interesting book, ठीक है। तो देखिए यहाँ मी ऑब्जेक्टिव केस है, जब इसका पैसिव बनेगा तो ये ऑब्जेक्टिव किसमें बदलेगा, सब्जेक्टिव में। तो मी का क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा, मी का आई हो जाएगा। अब यहाँ देखिए, रुकिए, यहाँ पे मतलब पास्ट इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर लिख देते हैं, passive active passive, past indefinite, जो पढ़े होंगे टेंस तो कोई बात नहीं है, इनडेफिनिट टेंस कहते हैं वॉइस, इनडेफिनिट का पेज ला लिया गया, रुकिए ना। देखिए ये होगा एक्टिव वॉइस, ये हो गया पैसिव वॉइस। इसका स्ट्रक्चर लिख देते हैं। एक्टिव में हो जाएगा सब्जेक्ट प्लस वर्ब का सेकेंड फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट, ठीक है। लेकिन इसी का अगर पैसिव बनेगा तो ऑब्जेक्ट आ जाएगा प्लस क्या हो जाएगा, was were, was were, subject के अकॉर्डिंग वाज वेयर प्लस पैसिव में वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है हमेशा, प्लस बाय प्लस सब्जेक्ट। ये होता है पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव का स्ट्रक्चर, ये होता है एक्टिव का स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट के बाद वी टू था, यानी कि एक्टिव का स्ट्रक्चर दिया था, सब्जेक्ट के बाद वी टू। इसका पैसिव बनाएंगे तो पहले ऑब्जेक्ट को लिखेंगे, उसके बाद वाज वेयर लिखेंगे। तो पहले ऑब्जेक्ट क्या मी था, ऑब्जेक्टिव केस, इसका सब्जेक्टिव केस आई हो जाएगा। तो आई के साथ वाज की वेयर, तो आई के साथ वाज, यानी कि आई वाज, उसके बाद वर्ब, वर्ब का कौन सा फॉर्म, थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे गिव है, गिव का थर्ड फॉर्म क्या होता है, given, I was given, I was given. देखिए आई वाज गिवन किस ऑप्शन में, देखिए यहाँ पे तो an interesting book is, is थोड़े होगा, बात गलत हो जाएगा। पास्ट की बात कर रहा है, इज कहाँ से इज तो प्रेजेंट है, यहाँ पे भी एम दिया है तो यहाँ प्रेजेंट की बात नहीं होगा, पास्ट है चाहिए। हम इसी तरह एलिमिनेट करने की कोशिश कीजिएगा। पहले देखिए अगर नरेशन ऑफ वॉइस बहुत आसान आता है, अगर सेंटेंस को देख लीजिएगा, पहले पता कर लीजिएगा कौन सा टेंस का है, और उस, उस टेंस में एक्टिव पैसिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, माइंड में तुरंत ले आइएगा और तब छांटिएगा। हम जान रहे हैं यहाँ पे सेंटेंस पास्ट में है, यहाँ पे इज लगा के प्रेजेंट कर दिए, ये तो होगा नहीं। उसी तरह यहाँ एम लगा के प्रेजेंट कर दिए, ये तो होगा नहीं। हम पहले दो छांट लिए। अब फिर देखिए यहाँ भी an interesting book has been कर दिया, हैज़ बीन कहाँ से आएगा भाई, ये तो प्रेजेंट भी हो गया, ये भी गलत गया, बस जो बचेगा वही आपका आंसर होगा, है ना। I was given an interesting book by my mother, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। आगे हमको करना जरूरी नहीं, बस हमको ही मिल गया, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। मुझे उम्मीद है आप ये समझ गए होंगे और पास्ट इंडेफिनिट का एक्टिव पैसिव का स्ट्रक्चर भी हम आपको बता दिए। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। सारे प्रश्न का पीडीएफ आपको crazy Gs adda के नाम से टेलीग्राम में चैनल है, वहाँ पे जाके जुड़ जाइएगा, वहीं पे आपको सारे प्रश्न का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। प्रश्न ये है, फिल इन द ब्लैंक्स आपको भरना है। He is accustomed to dot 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 late on special occasions. Occasion समझते हैं ना, ओकेजन, ओकेजन का मतलब होता है अवसर, पता होगा आप लोग को, ओकेजन अवसर, ठीक है। तो यहाँ देखिए he is accustomed to dot dot late on special occasions. तो ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसमें जो कॉन्सेप्ट बताएंगे प्रश्न में, आप इस कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा, याद रखिएगा, याद रखिएगा, उसको भूल जाइएगा लेकिन इसको नहीं भूल जाइएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहे हैं आप लोग। देखिए इसको बताने से पहले एक हम नया पेज ले लेते हैं। देखिए कुछ वर्ड्स और फ्रेज होते हैं, लिख देते हैं सर्टेन वर्ड्स फ्रेज वर्ड्स फ्रेजेस होते हैं जो ऑलवेज, ऑलवेज टेक लेते हैं ए जिरंड। जिरंड फॉर्म बनाने के लिए वर्ब में आई एन जी लगा देंगे तो जिरंड बन जाएगा। जिरंड लिखना तो जिरंड लिख दिए। A gerund after to, after to, इसको हम समझाते हैं अच्छा से हिंदी में, आफ्टर टू, ठीक है। यानी कि क्या हुआ कि कुछ ऐसे शब्द होते हैं, फ्रेज होते हैं, वाक्यांश होते हैं जो टू के बाद हमेशा जिरंड फॉर्म लेते हैं, टू के बाद हमेशा जिरंड फॉर्म लेते हैं। वैसे तो टू के बाद अगर वी वन लगा देंगे तो इन्फिनिट बन जाएगा, है ना। तो टू के बाद जिरंड फॉर्म कौन कौन से जो फ्रेज होते हैं, वर्ड्स होते हैं, वो लेते हैं, उसको हम एक बार लिख देते हैं, आप याद रखिए। अगर सेंटेंस में कहीं भी वो वर्ड दिखे, फ्रेज दिखे, तो आप आंख बंद करके आई एन जी फॉर्म लगा दीजिएगा, जिरंड फॉर्म लगा दीजिएगा। कौन कौन से वो वर्ड है, फ्रेज है, उसे आप एक बार देख लीजिएगा। वही हम लिखेंगे सर्टेन कुछ वर्ड्स और फ्रेज जो ऑलवेज टेकन, मतलब always take a gerund form लेते हैं आफ्टर टू, टू के बाद जिरंड फॉर्म लेते हैं। वैसे तो टू के बाद वी वन आता है तो वो इन्फिनिट हो जाता है, लेकिन हम वो उसके बाद हम नहीं कर रहे हैं। ऑप्शन में वो भी देगा टू के बाद वी वन फॉर्म, लेकिन वहाँ नहीं होगा, अभी बता देंगे आपको। आप देखिए जो जो फ्रेज होता है जो टू के बाद जिरंड फॉर्म लेता है उसको आप देख लीजिए। एक और नए पेज लेते हैं, उसमें जो जो भी फ्रेज वर्ड है उसको हम लिख देते हैं। जिस तरह look forward to, look forward to, look forward to, ठीक है। उसके बाद ओविंग टू, उसके बाद हो जाएगा प्रोन टू, उसके बाद हो जाएगा विथ ए व्यू टू। ये याद रखिएगा, जो जो इंपॉर्टेंट है बता देंगे। With a view, with a view to, उसके बाद addicted to, addicted, addicted, addicted to, और है एकस्टम्ड। अभी जो वर्ड आया ना एग्जाम में, मतलब एग्जाम कहते हैं प्रश्न में, एकस्टम्ड, एकस्टम्ड टू, उसके बाद used to, used to, given to, given to, उसके बाद हो गया ओनिंग हो गया, एडिक्टेड हो गया, यूज्ड टू हो गया, कस्टम्ड हो गया, गिवन हो गया, लुक फॉरवर्ड टू। हाँ देखिए ये सब जितना भी टू है ना, इसके बाद जो वर्ब आएगा वो जिरंड फॉर्म में आएगा। किस फॉर्म में आएगा? जिरंड फॉर्म। अब वर्ब में आई एन जी लगा दिया जिरंड फॉर्म बन जाएगा। यहाँ भी जितना भी टू है इस सब के बाद वर्ब का gerund form, I N G form, याद रखिएगा। ये कॉन्सेप्ट बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ से एग्जाम फिक्स रहेगा आपका एक प्रश्न। आप यहाँ पे देखिए क्या आया है, he is accustomed to, to आया है, तो इसके बाद डायरेक्ट हमको जिरंड फॉर्म चाहिए, यानी वर्ब में आई एन जी फॉर्म चाहिए। यहाँ, यहाँ पे देखिए गेट होगा नहीं होगा, हैव गोट होगा नहीं होगा, हैड गेट होगा नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, गेटिंग, गेटिंग। गेट में आई एन जी लग गया, यानी कि गेट वी वन है, इसमें आई एन जी लगा दिया जिरंड फॉर्म हो जाएगा ना। वर्ब में, वर्ब वन में आई एन जी लगा दिया जिरंड बन जाएगा, तो गेटिंग होगा। गेटिंग क्यों होगा आपको बता दिए, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया। तो इस जितना कॉन्सेप्ट हम बताए हैं इस प्रश्न से, प्रश्न से रिलेटेड सारे को आप याद रखना आपको, है ना। जितने भी हम फ्रेज वर्ड लिखा है, look forward to, owing to, prone to, with a view to, addicted to, addicted, with a view to, look forward to, ये तो बहुत बार पूछता है एग्जाम में। उसके बाद accustomed to, use to, given to, तो सबके बाद जिरंड फॉर्म आएगा, याद रखिएगा।
Next, out of the given four sentences choose the one which is grammatically correct. Grammatically के हिसाब से अकॉर्डिंग वो सेंटेंस को चुनना आपको जो करेक्ट है, ग्रामर मतलब ग्रामर के हिसाब से। तो देखिए आई के बाद क्या आता, आई के बाद हैव आएगा कि हैज आएगा, आप ही बोलिए। आई के बाद क्या आएगा, हैव आएगा कि हैज आएगा? हैज तो आएगा नहीं, क्योंकि हैव हैज जो है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ आता है, ही सी नाम के साथ, सिंगुलर नाम के साथ। तो आई के साथ हैव आता, आई के साथ क्या आता है, हैव आता है। यहाँ पे देखिए आई के साथ हैज दिया, आई के साथ हैज दिया, हैज नॉट हैज नॉट, हम पहले पता कर लिए तो होगा नहीं, गई भागो भागो हटा, इसको हटा दीजिए, ऐसे छाटिए। हम जब जान रहे हैं कि आई के बाद हैव आएगा, यहाँ तो हैज दिया था, ये दोनों गया। अब देखिए यहाँ I have not seen him from yesterday, I have not seen him since yesterday. देखिए एक होता period of time, period of time, एक होता है point of time, point of time. अगर पीरियड, पीरियड ऑफ टाइम आया, पाँच साल छः साल सात साल पीरियड ऑफ टाइम आया, तो ये फोर लेगा। हम लोग पढ़े हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में फोर लेगा। और पीरियड ऑफ टाइम आए सिंस फिक्स है, या मॉर्निंग से इवनिंग से यस्टरडे फिक्स वाला आ गया, पॉइंट ऑफ टाइम आएगा तो वो अपने साथ सिंस लेगा। फोर सिंस के हम लोग पढ़े हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, याद होगा आप लोग को, है ना, ट्वेल्व मतलब इंटर में पढ़े होंगे, मैट्रिक में पढ़ेंगे, जो पढ़े होंगे टेंथ कभी भी पढ़े हैं, ठीक है। ये four period of time, four point of time के लिए सिंस। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यस्टरडे फिक्स वाला बात हो रहा है, यहाँ फ्रॉम नहीं होगा, यहाँ सिंस होगा, तो ये वाला भी गए हो, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देख रहे हैं ना, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, तो ऐसे ही आपको दिमाग तेज रखना है। कैसे छांट रहे हैं हम, पहले हटा दिए दो ठोको, हम जानते हैं कि एक साथ हैज नहीं होता, हटा दिए। फिर यहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम दे दिया था, यहाँ पे फ्रॉम दे दिया था, फ्रॉम तो होगा नहीं, यस्टरडे है, फिक्स है, सिंस होगा, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट है एंटोनिम बताना है, उल्टा बताना है, किसका, पेरेनियल का। पेरेनियल का उल्टा बताना, इसका अर्थ होता है ना, इसको बोलते हैं ना परमानेंट, कोई चीज़ परमानेंट बोल सकते हैं, इसका सिनोनिम लिख देते हैं परमानेंट, या परपीचुअल बोल सकते हैं, परपीचुअल, पर परपीचुअल, परपीचुअल, परमानेंट, पेरेनियल, ये सब का मतलब होता है चीर अस्थाई, चीर, चीर अस्थाई, यानी कि सात मतलब बारह मासी, बारह मासी, बारह मासी ना, बारह मासी नदी होता है, मतलब बारह महीना पानी भरेल रहता है, परमानेंट रही है, उसमें पर, परमानेंट पानी रहता है, कभी सूखबे नहीं करता है, है ना। इसी तरह परमानेंट, पेरेनियल, परपिचुअल, ये सब एक दूसरे का सिनोनिम है, याद रखिएगा। अब इसका आपको उल्टा बताना है। प्रोस्पेरस ना होता धनी समृद्धि व्यक्ति, जो समृद्ध होता, धनी होता, पूरा पैसा खतरनाक, ये होता है। बेनिवोलेंट होता परोपकारी, परोपकारी, बेनिवोलेंट होता परोपकारी। कंटिन्यू तो जानवे करते हैं, तो टेम्प्रोरी हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन बी, टेम्प्रोरी। अब एक तरफ बोल रहे हैं कुछ चीज़ परमानेंट है तो उसका उल्टा टेम्प्रोरी होगा ना, कुछ समय के लिए, परमानेंट हमेशा के लिए, हमेशा के लिए, चिरस्थायी, बारहमासी, तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा, टेम्प्रोरी, कम समय के लिए, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उल्टा ही बताना था आपको, ठीक है।
नेक्स्ट ये ग्रामेटिकल एरर से संबंधित प्रश्न है। एक सेंटेंस दे दिए हैं, चार पार्ट कर दिए हैं, किस पार्ट में एरर है, एरर को ढूंढिए, आंसर पे टिक लगाइए। ठीक है, पहले हम सेंटेंस को पढ़ देते हैं। More leisure as well as an abundance, abundance of goods are attainable through automation. उसके बाद है नो एरर। आपको बताना है किस पार्ट में एरर है, अगर एरर नहीं है तो नो, नो एरर आपका आंसर हो जाएगा। तो हाँ, तो हम यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आपको बताना चाहते हैं। दो सब्जेक्ट, अगर यहाँ पे लिखा ना as well as, as well, as well as, अगर दो सब्जेक्ट यानी कि एक सब्जेक्ट यहाँ रहेगा, एक सब्जेक्ट इसके बाद रहेगा, दो सब्जेक्ट, इसको वन मान लेते हैं, इसको टू मान लेते हैं। दो सब्जेक्ट अगर एज वेल एज के साथ जुड़ा हुआ रहेगा तब जो वर्ब आएगा, वर्ब वो किस सब्जेक्ट के अनुसार आएगा, ये कॉन्सेप्ट हम आपको बताना चाहते हैं। अगर एज वेल एज के साथ दो सब्जेक्ट जुड़ा हुआ है तब जो आने वाला वर्ब होगा वह फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार आएगा या सेकंड सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब आएगा। याद रखिएगा, जब एज वेल एज के साथ दो सब्जेक्ट जुड़ा रहेगा तब जो वर्ब आएगा वो फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार आएगा, फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार, फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार। इसके साथ नहीं, जो फर्स्ट में रहेगा, अगर वर्ब सिंगुलर सब्जेक्ट तो सिंगुलर वर्ब, प्लुरल सब्जेक्ट तो प्लुरल वर्ब, लेकिन आएगा फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार, इसके अनुसार, सेकंड सब्जेक्ट के अनुसार नहीं आएगा। यही कॉन्सेप्ट था, इसी को हम आपको बताना चाहते थे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे दिया है more leisure as well as से पहले यह फर्स्ट वाला वर्ब है, ये सब्जेक्ट पहला वाला सब्जेक्ट है। इसके बाद एक और सब्जेक्ट है यहाँ पे एबंडेंस ऑफ गुड्स, ये प्लुरल है, यानी ये दूसरा सब्जेक्ट है। एक सब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक एक सब्जेक्ट, दूसरा सब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक, और ये किसके साथ जुड़ा हुआ है, एज वेल एज के साथ। अब जो आने वाला जो वर्ब रहेगा किसके अकॉर्डिंग लगेगा, पहला वाला सब्जेक्ट की दूसरा वाला, तो पहला वाला सब्जेक्ट यानी कि मोर लेजर के साथ। ये सिंगुलर है, ये कैसा सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर। और ये जो सब्जेक्ट है एबंडेंस ऑफ गुड्स, ये प्लूरल सब्जेक्ट है। कैसा सब्जेक्ट है, प्लूरल। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब। अब वर्ब जो आएगा फर्स्ट सब्जेक्ट के अनुसार, फर्स्ट सब्जेक्ट क्या है, मोर लेजर, ये सिंगुलर है, इसके साथ वर्ब भी सिंगुलर। तो यहाँ पे आप बोलिए आर होगा, यहाँ आर नहीं होगा, आर प्लूरल सब्जेक्ट प्लूरल वर्ब है, यहाँ पे सिंगुलर वर्ब चाहिए तो आर के जगह इज होगा। क्या होगा, इज होगा। इसलिए इज होगा क्योंकि यहाँ मोर लेजर सिंगुलर सब्जेक्ट था। आपको बहुत सारे स्टूडेंट क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे ए अबंडेंस ऑफ गुड्स, ये प्लूरल सब्जेक्ट है, यानी कि इसके साथ आर होगा, सही होगा, इस, इसका आंसर मार दो नो एरर। लेकिन नहीं, एज वेल एज है, इसके पहले जो सब्जेक्ट रहेगा उसके अनुसार वर्ब लगाना है। इसके पहले है मोर लेजर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर, यानी कि इज नहीं आर, तो यहाँ इज नहीं आर, इज नहीं आर, तो किस, किस पार्ट में एरर है, बी वाला पार्ट में, तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्योंकि बी ऑप्शन ए में ही है।
हाँ, अब लगता है मुझे आपको, मतलब हमको लगता है कि आप समझ गए होंगे, है ना। इसी तरह से आपको बताना है, बनाना है, बताना है, जो करना है कीजिए। जिस तरह इज लिखे, आर लिखे, आर ये प्लुरल वर्ब है, याद रखिएगा, आर प्लुरल है और इज सिंगुलर है, ठीक है, इसलिए वहाँ आर नहीं सिंगुलर इज लगेगा। उसी तरह हैव हैज, तो हैव प्लुरल है वर्ब, लेकिन हैज सिंगुलर है, सिंगुलर है। उसी तरह वाज वेयर, वेयर प्लुरल है लेकिन वाज सिंगुलर है वर्ब, समझ रहे हैं ना। तो बस इसी तरह से करना है। नेक्स्ट है fill in the blanks with correct option, यहाँ ब्लैंक्स को भरना है, आर्टिकल से संबंधित प्रश्न है। It is dot dot honour to have him in the department. तो यहाँ देखिए ऑनर आया है, ऑनर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज कर जाते हैं। जिस तरह हम ऑक्स लिखे, ठीक है, यूनिवर्सिटी लिखे, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी लिखे, आवर लिखे, ठीक है, ये तीन वर्ड लिखे। अब बहुत सारे स्टूडेंट क्या कहेंगे, वोवेल है पाँच, ए ई आई ओ यू, अगर वोवेल, वोवेल आ गया तो वर्ड के पहले अगर वोवेल आ गया तो उससे पहले एन लगता है। यहाँ वोवेल आया, यहाँ भी एन लगेगा, यहाँ वोवेल नहीं आया तो यहाँ ए लगेगा, जो कि ये गलत है, ये नियम गलत है, ये नियम गलत है, ऐसे नहीं याद रखिएगा। जितना पढ़ना था पढ़ लिया, अब से नहीं करना। आपसे आपको जाना साउंड में, साउंड अगर वोवेल देगा तो एन लगाइएगा, साउंड अगर कॉन्सोनेंट देगा तो एन नहीं लगाइएगा। साउंड पे जाना है, वोवेल देख के नहीं, हाँ ए ई आई ओ यू अगर कोई सब्जेक्ट के पहले मतलब वर्ड के पहले आया तो उसके अनुसार हमको लगाना है जो वो एन लगाएंगे, एन आर्टिकल गलत हो जाएगा। ऐसा नहीं, वोवेल देख के नहीं, वोवेल को देख के नहीं, वोवेल साउंड को देख के, है ना, कॉन्सोनेंट साउंड को देख के। ऑक्स, ऑक्स ओ बोलते हैं तो यानी ओ वोवेल है इसलिए यहाँ एन लगा, ठीक है। लेकिन यहाँ यूनिवर्सिटी में तो यू हम समझते हैं कि पहला you letter आया है ये वोवेल है, लेकिन यहाँ यूनिवर्सिटी में एन नहीं लगेगा क्योंकि यू जो लिखा यूनिवर्सिटी, तो यूनिवर्सिटी में यू लिखते हैं, यू यू यानी कि यो, यो है वोवेल, ये कॉन्सोनेंट है, इसलिए यहाँ एन नहीं ए होगा, एन नहीं ए होगा। इसी, इसी कॉन्सेप्ट को आपको समझना है, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे आवर है, आवर हम लोग ऐसे लिखते हैं, आवर लिखते हैं ना, आवर में शुरू में ओ आया, ओ, ओ क्या है, वोवेल है, इसलिए यहाँ एन आवर होगा, ए आवर नहीं होगा। ये नहीं यहाँ एच है, एच कॉन्सोनेंट है, मार दो ए, गलत हो जाएगा। इसमें एच कॉन्सोनेंट है फिर भी एन लगा, क्यों? क्योंकि ये वोवेल साउंड दे रहा है। इसी को तो आपको समझना है, इसी को आपको समझना है, ठीक है। इसलिए हम कुछ कुछ उदाहरण देके आपको समझाएं। आप आइए यहाँ पे ऑनर, ऑनर में ओ आया, ओ वोवेल है, इसलिए यहाँ पे ए नहीं होगा, एन होगा, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, एन ऑनर हो जाएगा। ये नहीं कि यहाँ एच कॉन्सोनेंट है मार देंगे ए, गलत हो जाएगा, एन हो जाएगा। क्यों होगा हम आपको बता दिए, साउंड पे जाना है।
आ गया, अरेंज कीजिए पी क्यू आर एस, बा ये तो सब बच्चा का झोल है, <laughs> बहुत हार्ड होता है ये, अरेंज करिए आप उसको पी क्यू आर एस, है ना, पी क्यू आर एस। तो सेंटेंस के चार पार्ट कर दिया है, आपको बताना शुरू से लेकर अंत तक क्या क्या होगा। बस एक दो ठो को छांट लीजिए बस, पूरा को नहीं मतलब देखना पड़-, पड़ता है सब में। जिस तरह हम हमको पहले सब्जेक्ट पहले, पहले क्या आएगा वो देखना है, पहले पढ़ देते हैं। Radhakrishnan began his teaching career through interaction with his students at the Madras Presidency College where he developed his ideas in philosophy. देखिए सब्जेक्ट इसमें क्या हो सकता है, Radhakrishnan began his teaching career, ठीक है, राधाकृष्णन जो थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन टीचिंग करियर को शुरू किए थे, बिगेन किए थे, यानी सब्जेक्ट ये होगा, यानी पहले क्या आएगा, पी आएगा, पहले पी आएगा, ठीक है। शुरू किए, कहाँ शुरू किए, तो at the Madras Presidency College, यहाँ पे शुरू किए, यानी कि हम देखें पी के बाद क्या आएगा, आर आएगा, पी के बाद क्या आएगा, आर आएगा, पी के जस्ट बाद आर आना चाहिए। अपना करियर शुरू किए थे, कहाँ किए थे, तो मद्रास प्रेसिडेंसी कॉलेज में, ठीक है। तो यानी पी के बाद आर आना चाहिए, पी के बाद आर का जोड़ा, देखिए अब यहाँ, यहीं से छांटिए, पी के बाद आर कहाँ है, पी के बाद आर यहाँ नहीं, यहाँ नहीं हो, ये बना नहीं होगा, यहाँ पी के बाद आर है, नहीं होगा, यहाँ आर के बाद पी है, ये भी नहीं होगा, यहाँ पी के बाद आर, एक ही ऑप्शन मिल गया, बस आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, हमको और नहीं देखना आगे, मिल गया यहीं पे पी के बाद आर आएगा, पी का जोड़ा आर से लग रहा है, उसके बाद फिर क्या आ जाएगा, एस। वेयर ही डेवलप, वहाँ पे जहाँ पे मद्रास कॉलेज में वहाँ डेवलप किए हिज आइडिया, अपने आइडिया इन फिलोसफी में, फिलोसफी में through interaction with his student, अपने स्टूडेंट के बीच। तो बस हो गया, इसका आंसर ऑप्शन ये हो गया। नेक्स्ट है ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूट से, a person authorised to examine and verify accounts, जो वेरीफाई करते हैं अकाउंट को और ऑथराइज्ड है टू एग्जामिन और वेरीफाइड अकाउंट को, उसे बोलते हैं ऑडिटर। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा ऑडिटर। डिस्ट्रीब्यूटर नहीं होगा, एंकर नहीं होगा, कमेंटेटर नहीं होगा। ए पर्सन ऑथराइज्ड करते हैं to examine and verify accounts को, उसे बोलते हैं ऑडिटर। ये अनेक शब्दों के बदले एक शब्द पर्सन था, वन वर्ड सब्स्टिट्यूट। ये भी वही है one word substitute. A family of young birds, जो बर्ड्स है, बर्ड्स के फैमिली को हम लोग क्या बोलते हैं, पक्षी जो होते हैं पक्षी, उसके फैमिली को हम लोग क्या बोलते हैं। कीट तो नॉर्मली बच्चा हो जाता है, लीटर ये भी किसी पशु का बच्चा होता है, जानवर का, पशु शावक, चाइल्ड तो बच्चा होता है। इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा ब्रूड। ब्रूड जो बर्ड्स का फैमिली होते हैं, बच्चे होते हैं, उसे बोलते हैं ब्रूड। इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया। बाकी तीनों को जन्मे करते हैं। ये किसी पशु का बच्चा होता है, शावक जिसको बोल सकते हैं, लीटर मतलब पशु शावक लीटर बोलते हैं। और कीट चाइल्ड तो पते हैं। तो a family of young birds तो ब्रूड। नेक्स्ट ये आज का लास्ट प्रश्न है, अब बहुत सारे प्रश्न बता दिया आज। चूज द मिस स्पेल्ड वर्ड, आपको बताना मिस स्पेल्ड वर्ड कौन सा, गलत word. Perseverance, possession, reference, restaurant. आप बताइए आपको कौन सा जो वर्ड है उसका स्पेलिंग गलत है। परसिवरेंस का गलत है, इसका गलत है, इसका गलत है, रेस्टोरेंट का, किसका स्पेलिंग गलत है? आपको ये नहीं कि ए बी सी में आंसर देना, आपको वहाँ कमेंट बॉक्स में लिख के देना है, लिख देते हैं, टाइप करके लिख के बताना है, लिख के बताना है आंसर क्या होगा, ठीक है, स्पेलिंग के साथ। देखते हैं कौन कौन देते हैं। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था। आई होप सारे प्रश्न को विद कॉन्सेप्ट के साथ बता दिए।
यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा हमारा यूट्यूब चैनल crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।